नमस्कार, Jharkhand samachar में आप सबों का स्वागत है। आइए जानते हैं आज की ताजा मुख्य खबरों को। सीएम आवास में जेएमएम का मिलन समारोह, तीन हजार लोगों ने ली पार्टी की सदस्यता, चंपई सोरेन ने कही बात। Jharkhand के मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने राजधानी रांची के कांके रोड स्थित आवास में लोकसभा चुनाव से पहले Jharkhand मुक्ति मोर्चा का मिलन समारोह हुआ। समारोह को संबोधित करते हुए Jharkhand के चीफ मिनिस्टर ने कहा कि हेमंत सोरेन को केंद्र प्रताड़ित कर रहा है, इसके विरोध में झामुमो का यह मिलन समारोह एक जन आंदोलन है। समारोह में तीन हजार लोगों ने झामुमो की सदस्यता ली। रविवार को यानी कि 25 फरवरी को CM champai Soren ने कहा कि झामुमो मिलन समारोह में विभिन्न सामाजिक एवं सांस्कृतिक संगठनों के साथ साथ अलग अलग दलों के हजारों लोगों ने पार्टी का दामन थामा। करीब तीन हजार युवा, जिनमें महिलाएं भी हैं, ने दिसम गुरु शिबू सोरेन और हेमंत सोरेन के नेतृत्व में आस्था जताते हुए झामुमो का झंडा थामा। Jharkhand के CM champai Soren और झामुमो के रांची जिला अध्यक्ष मुश्ताक आलम ने इन्हें पार्टी की सदस्यता दिलाई। रांची जिला अध्यक्ष मुश्ताक ने भी किया संबोधित। Jharkhand मुक्ति मोर्चा के केंद्रीय महासचिव सह प्रवक्ता विनोद कुमार पांडे ने भी पार्टी का पट्टा पहनाकर युवाओं को पार्टी में स्वागत किया। उन्होंने कहा कि आने वाले दिनों में नए सदस्यों के साथ भी पार्टी हर स्तर पर केंद्र सरकार के खिलाफ लोगों को जागरूक करेगी। झामुमो के रांची स्थित रांची जिला अध्यक्ष मुश्ताक आलम ने कहा कि केंद्र की भाजपा सरकार ने जिस तरीके से हमारे मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को प्रताड़ित कर जेल भेजा है, उसके खिलाफ युवा आक्रोश दिख रहा है। आप लोगों ने पार्टी की सदस्यता ली है, आने वाले दिनों में यह सिलसिला जारी रहेगा। Jharkhand के लोगों को हम पार्टी से जोड़ते रहेंगे और जनता के हित में उनकी आवाज को बुलंद करते रहेंगे। रांची में बोकारो और धनबाद के लोग चला रहे थे ऑनलाइन सट्टेबाजी का कारोबार, सात हुआ गिरफ्तार। भारत और इंग्लैंड के बीच खेले जा रहे चौथे टेस्ट मैच के तीसरे दिन रांची पुलिस ने सात लोगों को गिरफ्तार किया है। ऑनलाइन सट्टेबाजी से जुड़े ये सभी लोग बोकारो और धनबाद के रहने वाले हैं। रांची के एसएसपी चंदन कुमार सिन्हा के निर्देश पर यह कार्रवाई की गई है। एसएसपी ने रविवार को यानी कि 25 फरवरी को प्रेस कॉन्फ्रेंस करके यह जानकारी दी। एसएसपी ने बताया कि शनिवार यानी कि 24 फरवरी को उन्हें गुप्त सूचना मिली थी कि Jharkhand की राजधानी रांची में कुछ लोग ऑनलाइन सट्टेबाजी के जरिए ठगी का काम कर रहे हैं। इस सूचना के आधार पर सिटी एसपी राजकुमार मेहता ने सदर डीएसपी संजीव कुमार मिश्रा के नेतृत्व में एक टीम का गठन किया। इस स्पेशल टीम ने न्यू नगर बांधगाड़ी दीपाटोली स्थित उमाशंकर सिंह पिता स्वर्गीय सतीश के घर में छापामारी की। उमाशंकर सिंह के घर में संदिग्ध अवस्था में सात लोग मिले। इनके पास से लैपटॉप, फर्जी एटीएम कार्ड एवं मोबाइल फोन के सिम मिले। पता चला कि इन सामानों के जरिए ये लोग ऑनलाइन सट्टेबाजी करते थे और लोगों से पैसा की ठगी करते थे। इन सभी को पुलिस की टीम ने गिरफ्तार कर लिया। इनकी निशानदेही पर वहां से करीब 100 मीटर आगे रविंद्र सिन्हा के फ्लैट में भी छापामारी की गई। रविंद्र सिन्हा के फ्लैट से पुलिस को भारी संख्या में मोबाइल फोन के सिम, एटीएम कार्ड, पासबुक एवं अन्य संदेहास्पद सामान के साथ साथ ग्यारह लाख तिरपन हजार पाँच सौ रुपये भी मिले। गिरफ्तार किए गए अपराधियों के नाम प्रिंस कुमार, रोहित रजक, सुरेश कुमार हंसदा, विक्की कुमार, काजल अड्डी, सौरभ कुमार गुप्ता और शुभम भाटिया है। इनमें से एक धनबाद के और बाकी छह बोकारो जिला के रहने वाले हैं।
sahebganj में abua Aawas योजना के तहत सीएम ने लाभुकों के बीच किया स्वीकृति पत्र का वितरण। sahebganj के बरहेट प्रखंड के भोगनाडीह स्थित फुटबॉल मैदान में तीन जिलों यानी कि sahebganj, pakur, godda के लाभुकों के बीच abua Aawas योजना के अंतर्गत स्वीकृति पत्र वितरण समारोह में माननीय मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने हिस्सा लिया। समारोह के दौरान सीएम ने sahebganj के 7,911, pakur के छह हजार छह सौ उनचास, godda के नौ हजार नौ सौ बहत्तर लाभुकों को abua Aawas योजना का लाभ दिया। साथ ही सीएम ने तिहत्तर करोड़ उनसठ लाख साठ हजार रुपए किस्त के रूप में डीबीटी के माध्यम से हस्तांतरित भी किए। आप सबको बता दूं कि इस योजना के तहत sahebganj, pakur और godda के चौबीस हजार पाँच सौ बत्तीस परिवारों को प्रथम चरण में आवास देने का लक्ष्य रखा है। लोकसभा चुनाव से पहले कुर्मी समाज ने दिखाई ताकत, बीजेपी और कांग्रेस पर साधा निशाना। कुर्मी समाज के हुंकार महारैली में मुख्य संयोजक शीतल ओहदार ने कहा कि अब समाज अपने संवैधानिक अधिकार को लेकर सचेत हो चुका है। कुर्मी समाज को सभी राजनीतिक दलों ने छलने का काम किया है। आजादी के बाद कांग्रेस पार्टी ने कुर्मी या कुर्मी जनजाति को धोखे में रखकर अनुसूचित जनजाति की सूची से हटाया। अब बीजेपी छलने का काम कर रही है। यदि केंद्र सरकार कुर्मियों को अनुसूचित जनजाति की सूची से सूचीबद्ध नहीं करती है और कुरमाली भाषा को आठवीं अनुसूची में शामिल नहीं करती है तो लोकसभा चुनाव में इसका परिणाम भुगतने के लिए तैयार रहे। वे रविवार को मोरहाबादी मैदान में आयोजित हुंकार महारैली को संबोधित कर रहे थे। अश्विनी के पंजे की मदद से इंग्लैंड की दूसरी पारी 145 पर सिमटी, जीतने के लिए भारत के सामने एक सौ बिरानवे रनों का लक्ष्य। भारत और इंग्लैंड के बीच रांची में खेले जा रहे चौथे टेस्ट मैच के तीसरे दिन इंग्लैंड की टीम दूसरी पारी में 145 रनों पर सिमट गई। जीत के लिए अब भारत के सामने एक सौ बिरानवे रनों का लक्ष्य है, क्योंकि पहली पारी में भारत 46 रनों से पीछे रह गया था। अगर यह टेस्ट मैच भारत जीत जाता है तो वो पांच मैचों की इस सीरीज में 3-1 से अजय बढ़त बना लेगा। भारत की ओर से सर्वाधिक 5 विकेट आर अश्विनी ने, 4 विकेट कुलदीप यादव ने और 1 विकेट रविंद्र जडेजा ने झटके हैं। इससे पहले भारत ने शुरुआती झटकों के बाद अपनी पहली पारी में 307 रन बनाए थे। इंग्लैंड ने पहली पारी में तीन सौ तिरपन रन बनाए थे, जिनका पीछा कर रही भारतीय टीम तीसरे दिन के पहले सत्र में ही ऑल आउट हो गई थी। भारत के 177 रनों पर ही 7 विकेट गिर चुके थे, लेकिन निचले क्रम के बल्लेबाजों ने संभल कर खेलते हुए टीम की मैच में वापसी करवाई। Jharkhand में आज बारिश के हैं आसार, चलेगी तेज हवा, येलो अलर्ट जारी। Jharkhand की राजधानी रांची समेत राज्य के दक्षिणी हिस्सों में आज से गरज के साथ बारिश होने के आसार हैं। साथ ही अगले दो दिनों के दौरान मौसम में बदलाव तेजी से आएगी और 27 फरवरी तक रांची समेत राज्य के कई हिस्सों में हल्के से मध्यम स्तर की बारिश होने की संभावना है। मौसम विभाग ने आज सोमवार और मंगलवार को राज्य के कई जिलों में तेज तेज हवा चलने को लेकर येलो अलर्ट जारी किया है। हवा की रफ्तार 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटा तक हो सकती है। इससे तापमान में उतार चढ़ाव होगा। वहीं बारिश होने से रात में सिहरन भी बढ़ेगी। मौसम वैज्ञानिक के मुताबिक देश के पश्चिमी उत्तर भाग में नए विक्षोभ के कारण अगले दो दिनों तक मौसम में बदलाव की स्थिति बनी रहेगी। आप सबको बता दूं कि 27 फरवरी के बाद मौसम साफ होने की संभावना है।
विभाग के मुताबिक मौसम में हुए बदलाव से राज्य का तापमान सामान्य से नीचे है। आसमान में बादल छाए रहने के कारण 30 डिग्री पार हो चुका अधिकतम और 18 डिग्री न्यूनतम तापमान अब 4 से 5 डिग्री नीचे आ गया है। बता दूं कि पिछले शनिवार को रांची का अधिकतम तापमान छब्बीस दशमलव चार डिग्री और न्यूनतम तापमान तेरह दशमलव दो डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया था। वहीं मेदिनीनगर का तैंतीस दशमलव चार डिग्री पर पहुंचा अधिकतम तापमान छब्बीस दशमलव छह डिग्री पर आ चुका है। निरंजन मंडल अपने सहयोगी के साथ बनाता है नकली शराब, 600 लीटर स्प्रिट बरामद, आरोपी हुआ फरार। godda का निरंजन मंडल अपने सहयोगी के साथ नकली शराब बनाकर बेचता है। पुलिस उसके ठिकानों से 600 लीटर स्प्रिट बरामद किया है। हालांकि कारोबार में शामिल आरोपी फरार है। पुलिस के अनुसार सूचना मिली थी कि godda के मुफस्सिल थाना क्षेत्र के साबाजोड़ा में स्वर्गीय मांगन मंडल के झोपड़ी नुमा घर में निरंजन मंडल अवैध शराब बनाने के लिए भारी मात्रा में स्प्रिट छिपाकर रखा है। निरंजन मंडल अवैध शराब बनाकर बेचने का धंधा करता है। इसी सूचना पर godda के एसडीपीओ के नेतृत्व में एक छापामारी दल का गठन किया गया। पुलिस की छापामारी टीम साबाजोड़ा स्थित घर पर उत्पाद विभाग के कर्मी के साथ संयुक्त रूप से छापामारी में घर से अवैध शराब बनाने के लिए रखे गए बीस जर्किन स्प्रिट में करीब 600 लीटर बरामद किया है। स्थानीय लोगों ने पुलिस को जानकारी दिया कि निरंजन मंडल और उसके सहयोगी कुछ दिनों से अवैध रूप से नकली शराब बनाकर बेचता रहा है। मामले को लेकर मुफस्सिल थाना कांड संख्या चौंतीस बाय दो हजार चौबीस आईपीसी की धारा दो सौ बहत्तर, दो सौ तिहत्तर और सैंतालीस ए उत्पाद अधिनियम के तहत अज्ञात आरोपी के विरुद्ध प्राथमिकी दर्ज किया है। वहीं निरंजन मंडल समेत अन्य आरोपी की गिरफ्तारी के लिए छापामारी जारी है। रामगढ़ थाना हाजत में युवक की मौत मामले में दो एएसआई और एक कांस्टेबल सस्पेंड। रामगढ़ थाना हाजत में अनिकेत का शव फंदे पर लटका हुआ बरामद किया गया था। अब इस मामले में दो एएसआई और एक कांस्टेबल को जांच के दौरान निलंबित कर दिया गया है। वहीं मामले की सीआईडी जांच भी शुरू की गई है। साथ ही प्रधान जिला और सत्र न्यायाधीश के आदेश पर अलग से सीजीएम जांच कर रहा है। रामगढ़ एसपी पीयूष पांडे के द्वारा एसडीपीओ की जांच रिपोर्ट के आधार पर ड्यूटी पर लापरवाही बरतने के आरोप में ASI Sanjay Kumar Singh, on duty officer ASI Uday Kumar Yadav, सिपाही प्रताप कुमार को सस्पेंड कर दिया गया है। बेरमो में असंगठित मजदूर मोर्चा का एक दिवसीय सम्मेलन संपन्न, बोकारो थर्मल में रक्तदान शिविर का आयोजन। बेरमो अनुमंडल के बोकारो थर्मल स्थित बोकारो क्लब में रविवार को असंगठित मजदूर मोर्चा का एक दिवसीय सम्मेलन आयोजित किया गया। सम्मेलन का उद्घाटन सहित वेदी पर माल्यार्पण एवं झंडोत्तोलन के साथ आरंभ किया गया। सम्मेलन में बतौर मुख्य अतिथि मोर्चा के केंद्रीय महासचिव निताई महतो मौजूद थे। सम्मेलन को संबोधित करते हुए केंद्रीय महासचिव ने कहा कि बेरमो कोयलांचल एवं डीवीसी के पावर प्लांटों में कार्यरत सप्लाई, ठेका एवं असंगठित मजदूरों का डीवीसी एवं सीसीएल प्रबंधन के साथ साथ कार्यरत कंपनियों के द्वारा लगातार शोषण किया जा रहा है। कहा कि पूरे देश में जहां भी मजदूर हैं उनकी समस्याएं मौजूद है। समस्याओं के खिलाफ आवाज उठाने वाले मजदूरों को काम से निकाल दिया जा रहा है। मजदूरों को कार्य करने के बाद भी न्यूनतम मजदूरी नहीं मिलती है। उनका पीएफ एवं ईएसआई नहीं काटा जाता है। उनके बच्चों को शैक्षणिक सुविधाएं भी नहीं मिल पा रही है। लोगों ने कहा कि डीवीसी में उनके संगठन का विस्तार के बाद मजदूरों के हक एवं अधिकार की लड़ाई को लेकर आंदोलन किया जाएगा।
वहीं बेरमो के अनुमंडल के बोकारो थर्मल के जीएम कॉलोनी स्थित श्रीराम गेस्ट हाउस में रविवार स्वैच्छिक रक्तदान शिविर का भी आयोजन किया गया। रक्तदान शिविर बैसाखी कॉलोनी निवासी तनुश्री पाल एवं स्वपन पाल की ग्यारह वर्षीय पुत्री तथा थैलेसीमिया के मरीज लिपिका पाल को रक्तदान के लिए के एम मेमोरियल हॉस्पिटल चास के तत्वावधान में प्रबुद्ध लोगों की ओर से किया गया। पशु तस्करों पर बड़ी कार्रवाई, मवेशी लदे दो पिकअप वैन को पकड़ा, बारह पशु बरामद, चालक हुआ फरार। गिरिडीह के जमुआ पुलिस ने मवेशी लोड दो पिकअप वैन को खड़गडीहा से पकड़ा है। पुलिस ने यह कार्रवाई गिरिडीह एसपी दीपक कुमार शर्मा को मिली गुप्त सूचना के आधार पर की है। झुंड से भटके हाथी ने मचाया उत्पात, तीन की हुई मौत। बोकारो में सोच से लौट रहे थे बुजुर्ग और महिला, चार चार लाख का दिया गया मुआवजा। बोकारो में झुंड से भटके एक हाथी ने जमकर उत्पात मचाया। इस दौरान एक बुजुर्ग और महिलाओं को कुचल दिया। इसमें बुजुर्ग की मौके पर ही मौत हो गई, वहीं दो महिलाओं की इलाज के दौरान मौत हो गई। सभी मृतक को चार चार लाख का मुआवजा दिया गया।
दोस्तों, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि खबरों का अपडेट आपको मिलता रहेगा। इसके साथ ही आज के खबरों में बस इतना ही। हमें दीजिए इजाजत, नमस्कार।